मा, ये कहानी मुंशी प्रेमचंद की है, कहानी का नेम है मा, वन आज बंदी छूट कर घर आ रहा है, करुणा ने एक दिन पहले ही घर लीप पोत रखा था, इन तीन वर्षों में उसने कथिन तपस्या करके जो दस पॉच रुपे जमा कर रखे थे, वो सब पती की सतकार और स स्वागत की तयारियों में खर्च कर दिये, पती के लिए धूतियों का नया जोडा लाई थी, नए कुर्टे बनवाए थे, बच्चे के लिए नए कोट और टोपी की आयोजना की थी, बार बार बच्चे को बिले लगाती और प्रसन होती, अगर इस बच्चे ने सूर्य की भुती उदे होकर उसके अंदेरे जीवन को प्रदीप न कर दिया होता, तो कदाचित होकरों ने उसके जीवन का अंत कर दिया होता, पती के कारावास दन के तीन ही महीने बाद इस बालक का जन्म हुआ, उसी का मुह देख देखकर करूना ने ये तीन साल काड़ दिये थे, वो सोचती, जब मैं बालक को उनके सामने ले जाऊंगी, तो वो कितने प्रसंद होंगे। उसे देखकर पहले तो चकित हो जाएंगे, फिर गोड में उठा लेंगे और कहेंगे, करुना, तुमने ये रत्न देकर मुझे निहाल कर दिया। कैड की सारे कष्ट बालक की तोतली बातों में भूल जाएंगे, उनकी एक सरल, पवित्र, मोहग डिश्टी द्रिदे की सारी व्यवस्थाओं को धोडालेगी। इस कल्पना का आननद लेकर वो फूली न समाती थी, वो सोच रही थी, आदित्य के साथ बहुत से आदमी होंगे, जिस समय वो द्वार पर पहुँचेगे, जै, जैकार, की ध्वनी से आकाश गूंज उठेगा, वो कितना स्वर्गिय द्रिश्य होगा। इस समय उनके मुख से निकलती थी, उनका वह धैर्य, वो आत्मबल, जो पुलिस के प्रहारों के सामने भी अटल रहा था, वो मुस्कराहर जो उस समय भी उनके अधरों पर खेल रही थी, वो आत्मभिमान, जो उस समय भी उनके मुख से टपक रहा था, क्या करूना के हृद पर दीनता के आंसों कभी उसकी ओखों से न गिरे। आज उन सारी विपत्तियों का अंत हो जाएगा। पती के प्रगार आलिगन में वो सब कुछ हसकर झेल लेगी। वो हनंत निधी पाकर फिर उसे कोई अभिलाशा न रहेगी। सिर जुका हुआ था, करना उसका चेहरा न देख सकती थी, लेकिन चाल धाल से कोई बुड़ा आदमी मालूम होता था, पर एक शन में जब वो समी पा गया, तो करूना पहचान गई, वो उसका प्यारा पती ही था, किन्तु शोक, उसकी सूरत कितनी बदल गई थी, वो जवानी वो तेज, वो चपलता, वो सुबिथन, सब प्रस्थान कर चुका था, केवल हड्यों का एक धोचा रह गया था, न कोई संगी, न साथी, न यार, न दोस, करूना उसे पहचानते ही बाहर निकल आई, पर आलिगन की कामना हृदय में दबा कर रह गई, सारे मनसुबे धूल म मिल गए, सारा मनोलास ओसों के प्रवाह में बह गया, विलीन हो गया, आदित्य ने घर में कदम रखते ही मुसकरा कर करूना को देखा, पर उस मुसकान में वेदना का एक संसार भरा हुआ थान करूना ऐसी शिथिल हो गई, मानो हृदय का सपंधन रूप गया हो, वो फटी ह आखो से स्वामी की ओर टक्टकी बॉंदे खड़ी थी, मानो उसे अपनी ओखों पर अभी विश्वास ना आता हो, स्वागत या दू, खका एक शब भी उसके मुझ से न निकला, बालक भी गोध में बैठा हुआ सहमी ओखे से इस कंकाल को देख रहा था और माता की गोध मे कहा, ये तुम्हारी क्या दशा है? बिल्कुल पहचाने नहीं जाते, आदित्य ने उसकी चिंता को शांत करने के लिए मुस्कराने की चेश्टा करके कहा, कुछ नहीं, जरा दुबला हो गया हूँ, तुम्हारे हाथों का भोजन पाकर फिर स्वस्थ हो जाऊंगा, करूना, छी, सुक कर काटा हो गए, क्या वहां भरपेट भोजन नहीं मिलात? तुम कहते थे, राजनैतिक आदमियों के साथ बड़ा अच्छा व्यवहार किया जाता है, और वो तुम्हारे साथ ही क्या हो गए जो तुम्हें आर्थों पहर घेरे रहते थे और तुम्हारे पसीने की जगह खून बहाने को तयार रहते थे, आदित्य की तियोरियों पर बल पड़ गए, बोले, ये बड़ा ही कटू अनुभव है करुना, मुझे नमालूम था कि मेरे कैद होते ही लोग मेरी और से यो ओखे फेर लेंगे, कोई बात भी न पूछेगा, राष्ट के नाम पर मित अपने वालों का यही पुरसकार है, ये मुझे नमालूम था, जनता अपने सेवकों को बहुत जल्ब भूल जाती है, ये तो मैं जानता था, लेकिन अपने सहयोगी और सहायक इतने बेवफा होते हैं, इसका मुझे ये पहला ही अनुभव हुआ, लेकिन मुझे किसी से शिक कायत नहीं, सेवा स्वयम अपना पुरसकार है, मेरी भूल थी कि मैं इसके ये यश और नाम चाहता था, करूना, तो क्या वहाँ भोजन भी न मिलता था, आदित्य, ये न पूछो करूना, बड़ी करून कथा है, बस, यही गनीमत समझो की जीता लोट आया, तुम्हारे दर को गोध में उठा कर, बाबुजी है बेटा, तुम्हारे बाबुजी, इनकी गोध में जाओ, तुम्हें प्यार करेंगे, आदित्य ने औसु भरी ओखों से बालक को देखा और उनका एक-एक रोम उनका तिरसकार करने लगा, अपनी जील दशा पर उन्हें कभी इतना दू खर न हुआ था, इश्वर की असीन दया से यदि उनकी दशा संभल जाती, तो वो फिर कभी राष्ट्रिया आंदोलन की समीप न जाते, इस फूल से बच्चे को यो संसार में लाकर दरिद्रता की आग में जोपने का उन्हें क्या अधिकरा था, वो अब लक्ष्मी की उपा उनकी सारी कामना, सारा प्यार बालक को हरिदय से लगा देने के लिए अधीर हो उठा, पर हाथ फैल न सके, हाथों में शक्ती ही न थी, तरुना बालक को लिए हुए उठी और थाली में कुछ भोजन निकल कर लाई, आदिक ने एक शुधापूर्ण, नेत्रों से थाली की देखा, मानो आज बहुत दिनों के बाद कोई खाने की चीज सामने आये हैं, जानता था कि कई दिनों के उपवास के बाद और आरोग्य की इस कई गुजरी दशा में उसे जबान को काबू में रखना चाहिए पर सबर न कर सका, थाली पर तूट पड़ा और देखते देखत थाली साफ कर दी, करूना सशल्ग हो गई, उसने दुबारा किसी चीज के लिए न पूछा, थाली उठाकर चली गई, पर उसका दिल कह रहा था इतना तो कभी न खाते थे, करूना बच्चे को कुछ खिला रही थी, कि एक आएक कानों में आवाज आई, करूना, करूना ने आकर पूछा, क्या तुमने मुझे पुकारा है, आदित्य का चेहरा पीला पड़ गया था और सौन्ज जोर जोर से चल रही थी, हाथों की सहारे वही टाट पर लेट गए थे, करूना उनकी यह हालत देखकर घब्र गई, बोली, जाकर किसी वैद्य को बुला लाओं, आदि प्रिये, रोओ मत, करूना ने सिस्कियों को दबाते हुए कहा, मैं वैद्य को लेकर अभी आती हूँ, आदित्य ने फिर सिर हिलाया, नहीं करूना, केवल मेरे पास बैठी रहो, अब किसी से कोई आशा नहीं है, डाक्तरों ने जवाब दे दिया है, मुझे तो यह आश्च दू, खर रहेगा, मैं तुम्हे कोई आराम न दे सका, तुम्हारे लिए कुछ न कर सका, केवल सोहाग का दाग लगा कर और एक बालक के पालन का भार छोड़ कर चला जा रहा हूँ, आँ, करूना ने हृदय को द्रिल करके कहा, तुम्हे कही दर्द तो नहीं है, आग बना कुछ बताते क्यों नहीं, आदित्य ने करवट बदल कर कहा, कुछ करने की जरूरत नहीं प्रिये, कही दर्द नहीं, बस, ऐसा मालूम हो रहा है कि दिल बैठा जाता है, जैसे पानी में दूबा जाता हूँ, जीवन की लीला समाप्त हो रही है, दीपक को बुझते हुए द पारा शोक, सारी वेदना मानो लुप्त हो गई और उनकी जगह उसात्म बल काउदे हुआ, करूना ने पती के सिर पर हाथ रखते हुए कहा, पूछते क्यों नहीं प्यारे, आदित्य ने करूना के हाथों के कोमल स्पर्ष का अनुभव करते हुए कहा, तुम्हारे विचार कहा, ये प्रश्न क्यों करते हो प्रियतम, क्या मैंने तुम्हारे उपेक्षा कभी की है, तुम्हारा जीवन देवताओं का, साजीवन था, नी, स्वार्थ, निरलिक्त और रादर्श, वेखन बाधाओं से तंग आकर मैंने तुम्हें कितनी ही बार संसार की और खीचने की चेश्टा की है, पर उस समय भी मैं मन में जानती थी कि मैं तुम्हें उचे आसन से गिरा रही हूँ, अगर तुम माया मोह में फसे होते, तो कदाचित मेरे मन को अधिक संतोश होता, लेकिन मेरी आत्मा को वो गर्व और उल्लास न होता, जो इस समय हो रहा है, मैं अगर किस को बड़े से बड़ा आर्शिवात दे सकती हूँ, तो वो यही होगा कि उसका जीवन तुम्हारे जैसा हो, ये कहते कहते करुणा का आभाहीन मुखमंदल जयोतिर में हो गया, मानो उसकी आत्मा दिव्य हो गई हो, आदित्य ने सगव नेत्रों से करुणा को देखकर कहा ब मैं मरने को तयार हूँ, इसके आगे क्या हुआ, इसके लिए आपको नेक्स पार्ट सुनना होगा